आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, इस क्वेश्चन में बोला कि हमें क्या बताना कि कौन सी स्टेटमेंट ट्रू होगा किसके लिए, adsorption किसका, गैस का, किसके ऊपर, सॉलिड सरफेस के ऊपर जब होगा adsorption होगा तो कौन सा स्टेटमेंट ट्रू होगा, first second third and fourth option से हमें बताना है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले हमें क्या गिवन है, हमें गिवन है adsorption. तो एक बात याद रखना कि adsorption होते हैं वो कौन सा प्रोसेस होता है, वो हमेशा मेरे पास कौन सा होता है, एंडोथर्मिक प्रोसेस होता है। कौन सा प्रोसेस होता है, एंडोथर्मिक प्रोसेस होता है, ठीक है। अगर मेरे पास क्या होता है, एंडोथर्मिक प्रोसेस है तो उसके लिए क्या होता है, डेल्टा एच क्या होता है, चेंज इन हीट मेरे पास क्या होता है, डेल्टा एच चेंज क्या होता है, नेगेटिव होता है। नेगेटिव बोले तो मतलब मेरे पास क्या आ जाएगा, क्या आ जाएगा, लेस देन जीरो आ जाएगा, ठीक है। क्या आ जाएगा, delta H less than zero, ठीक है। अगर बात करूँ मैं डेल्टा एस, ठीक है, तो देखो डेल्टा एस के बारे में हमें पूछा गया तो डेल्टा एस, तो ये हमें क्या गिवन है, ये हमें गिवन है चेंज इन एंट्रोपी, ठीक है, चेंज इन एंट्रोपी। अगर मैं बात करूँ किसकी, एंट्रोपी की, ठीक है, तो एंट्रोपी मेरे पास क्या होती है, एंट्रोपी मेरे पास क्या होती है, एंट्रोपी मेरे पास डिग्री ऑफ क्या होता है, रैंडमनेस होता है, ठीक है, डिग्री ऑफ रैंडमनेस होता है, डिग्री ऑफ रैंडमनेस। तो अब मेरे पास क्या होता है, जब हम देखो मेरे पास क्या, ये एक सॉलिड सरफेस है, ठीक है, एंड ये मेरे पास क्या एक गैस है, ठीक है। अगर ये मेरे पास गैस है तो क्या हो जाएगा, ये इस पे क्या हो जाएगी, एब्जॉर्ब होना स्टार्ट हो जाएगी, तो क्या हो जाएगा, इनके बीच में एक बॉन्ड फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, एक बॉन्ड फॉर्मेशन होगा, ठीक है। अब होता क्या है कि due to this bond formation इनकी डिग्री रैंडमनेस क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, क्योंकि देखो क्या होता है, जब गैसियस फ्री होती है तो उनकी रैंडमनेस क्या होती है, ज़्यादा होती है, जबकि ये क्या होती है, जब एब्जॉर्ब हो जाती है तो इनकी रैंडमनेस डिक्रीज हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होती है, डेल्टा एस क्या आ जाएगा मेरे पास, क्या आ जाएगा, नेगेटिव आ जाएगा, ठीक है, क्या आ जाएगा, नेगेटिव। नेगेटिव बोले तो डेल्टा एस की वैल्यू क्या आ जाएगी, लेस देन जीरो, क्योंकि क्या होता है, ये एब्जॉर्ब हो गई तो इनकी रैंडमनेस क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। तो मेरे पास देखो कौन सा ऑप्शन है जिसमें delta S less than zero है, delta S less than zero, मेरे पास कौन कौन सा ऑप्शन है, देखो मेरे पास ऑप्शन है कौन सा, एक तो ये ऑप्शन है और एक ये ऑप्शन है। इसमें क्या delta S greater than zero है, जो कि मेरा रॉन्ग आंसर है, क्योंकि मेरे को delta S less than zero चाहिए, तो ऑप्शन फोर मेरा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।